गोव में आयोजित ओपन बैडमिंटन चेंपिनशिप में सोलन के युगेश ने हिमाचल का नाम रोशन कर दिया है और गोल्ड मेडल जटक कर नैशनल चेंपिनशिप की ट्रोफी पर कब जा किया है हिरानी की बात यह हिमाचल के चोटे से जिला सोलन के खिलाडी ने जहां कोच तक की सुविदा नहीं है वीशिम परस्तितियों के बावजूद उसने रास्टे वांतरास्टे खिलाडी को हरा कर ना केवल सभी को हैरत में डाला बलकि इंडिया की मास्टर नेशनल बैडमिंटन की ट्रॉफी पर कब जा किया है खिताब जीतने के बाद सोलन पहुंचने पर योगेश का भविस्वागत किया गया योगेश ने अपनी दिल की बात मीडिया के समक्ष रखी उसने बताया कि हिमाचल में पहली बार किसी खिलाडी ने मास्टर नेशनल बैडमिंटन चैंपिन का खिताब हासिल किया है इसलिए वे अपनी उपलब्दी पर बेहत खुश हैं और वे नेशनल चैंपिन बनने पर वर्ल्ड चैंपिन बनना चाहते हैं उन्होंने चिंता जाहिर की कि वे अपनी तैयारी के लिए बैंगलोर प्रसेक्शन लेना चाहते हैं लेकिन वे प्रसेक आयोजित इस प्रतियोगिता में भारत वर्ष के करीब 500 खिलाडियों ने प्रतियोगिता में भाग लिया जिसमें योगेश का एक साथ 9 मैच हुए जिन में वे लगातार विजय होते रहे और सभी को हराकर रास्टे चैंपियन बने दीखे सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स थे इसमें उसमें मैंने टोटल 9 मैच खेले नौ में से मेरे कौर्टर फाइनल के बाद हर मैच 3-3 सेट्स का गया जो कि बहुत टफ रहे और लास्ट जो मेरा फाइनल मैच था वो मेरा मनीपूर का जो लास्ट येर का नेशनल चैंपियन साथ हुआ और वा उसको मैने तीन सैटों में जो है अब जो है डो है मैं वर्ल्ट करना चाहिए तो मैं उनसे दर्खास्त करूँगा कि मेरी हेल्प करें ताकि मैं और अपने वर्ल्ड चैंपेंशिप जो कि पॉलन में होने जारी है उसके लिए मैं जाद से जादा मेहनत कर सकूँ और वहां से प्राइज ला सकूँ तोलन में फैसिलिटी बहुत कम है हमारे यहां एक सिंगल कोट है जिसमें जब बारिश होती है तो पानी आयाता है तो हमने काफी दर्कवास्त किया डीसी साब से सबसे करी है कि उसकी जो है अच्छी तरह उसको अच्छे तरीके से उसका काम करवाय जाए पर हमें कोई उसकी हल्प नहीं मिल पा रही है तो एक कोट में खेल कर मैंने जो है इतनी उपलब्दिय भी है हासल की है